हाय एवरीवन, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से आप सबका आज के इस नए video में बहुत बहुत स्वागत है। और आज का video आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। वो इसलिए क्योंकि आप लोगों के मन में भी डाउट होगा ये कि पहली संतान के भंवर से, सर पे जो भंवर होता है उससे कैसे पहचानेंगे कि अगली संतान क्या होगी, लड़का होगी या लड़की होगी। अगर आपके माइंड में भी ऐसा डाउट चल रहा है तो ये video आप सबके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज के इस video में मैं आपको बताने वाली हूँ कि बच्चे के सिर पर जो भंवर होते हैं वो क्या संकेत देते हैं। बच्चे के फ्यूचर के बारे में भी कुछ संकेत मिलते हैं, वो भी मैं आपको इस video में बताऊंगी। तो video आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। video को पूरा देखें, ध्यान से देखें, एक एक बात अच्छे से सुनें और चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लें इसी तरीके के डेली मोस्ट हेल्पफुल video देखने के लिए। तो चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कि बच्चे के सिर पर बाएं से दाएं और दाएं से बाएं और साथ में किसी किसी के बच्चे के सिर पर दो भंवर होते हैं। तो इन भंवर का क्या मतलब होता है ये? तो फ्रेंड्स, जिन बच्चों के सर का जो भंवर है वो बाएं से दाएं तरफ जा रहा है, मतलब इस तरीके से घूम रहा है क्लॉकवाइज, तो ऐसा माना जाता है कि जो अगली संतान होगी वो लड़का होगी। ठीक है। अब जिन बच्चों के सर पर दो भंवर होते हैं, माना जाता है कि उनके बाद जो बच्चा होगा, मतलब सेकंड जो बेबी होगा वो बेबी बॉय होगा। ठीक है। तो इन दोनों केस में ही माना जाता है कि लड़का होगा, जो आपकी नेक्स्ट संतान होगी वो लड़का होगी। अब जैसे कि जिन बच्चों के सर पर जो भंवर है वो दाएं से बाएं तरफ जा रहा है, मतलब एंटी क्लॉक है, तो इसका मतलब होता है, मतलब बूढ़े बुजुर्ग मानते हैं कि जो अगली संतान होगी वो लड़की होगी। तो फ्रेंड्स, मैं इस चीज़ में अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करूं तो मुझे क्या है, मुझे पहले टाइम बेबी गर्ल है एंड मैंने भी बेबी गर्ल के सर पर जो भंवर था उसको चेक किया था, तो मेरी बेबी गर्ल के सर पर एक ही भंवर था जो कि दाएं से बाएं तरफ जा रहा था, मतलब एंटी क्लॉक था, मतलब उल्टा था। जिस केस में माना जाता है ना कि लड़की होगी, उस केस में मुझे बेबी बॉय हुआ, क्योंकि बेबी गर्ल के बाद जो मुझे नेक्स्ट बेबी हुआ वो बेबी बॉय हुआ। तो मेरे केस में तो जो ये चीज़ है ना वो रॉन्ग साबित हो गई। तो फ्रेंड्स, इसीलिए इन भंवर का आने वाली संतान से मुझे नहीं लगता कोई मतलब होता है। इनके पीछे एक मतलब ज़रूर होता है, वो होता है कि अगर आपके बच्चे के सर पर जो भंवर है वो क्लॉकवाइज है, मतलब बाएं से दाएं तरफ जा रहा है, तो ऐसा मानते हैं कि वो बच्चा बहुत ही ज़्यादा सीधा साधा संस्कारी होता है, पढ़ने में भी बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट होता है, उसका फोकस ऑफ माइंड भी बहुत अच्छा होता है। अब इसके बाद जो सेकंड कंडीशन होती है वो होती है अगर बच्चे के सर का जो भंवर है वो दाएं से बाएं तरफ है, मतलब एंटी क्लॉक है, तो ऐसा माना जाता है कि वो बच्चा बहुत ही ज़्यादा मतलब नॉटी होता है, थोड़ा सा शरारती टाइप का होता है। तो ये तो हो गया सेकंड चीज़। अब थर्ड चीज़ क्या आती है, जिन bacho ke sir par 2 bhawer होते हैं वो तो सुपर वाले नॉटी होते हैं। ऐसे होते हैं कि वो सिर्फ अपनी दुनिया में मस्त रहते हैं, वो किसी की नहीं सुनते, ना मम्मा ना पापा, किसी की भी नहीं सुनते वो लाइफ में। लेकिन जो भी करते हैं कुछ बड़ा करते हैं, कुछ अच्छा करते हैं, क्योंकि उनका जो माइंड होता है बहुत ज़्यादा शार्प चलता है और बहुत ही ज़्यादा तेज़ दिमाग के होते हैं जिन bacho ke sir par 2 bhawer होते हैं। साथ में ऐसे होते हैं कि जान खाने वाले होते हैं, इतने ज़्यादा नॉटी होते हैं। अब आप सोच रहे होंगे आप ऐसा क्यों कह रहे हो, मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि ये एक्सपीरियंस मेरे साथ चल रहा है। मेरा जो बेबी बॉय है उसके सर पे दो भंवर हैं, एक एंटी क्लॉक और एक क्लॉक। तो क्या है, वो सुपर वाला नॉटी है, सुपर वाला, जैसे मैंने बोला ना जान खाने वाला, बहुत ही ज़्यादा नॉटी है। इसलिए मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, इसलिए मैं आप सबके साथ ये दास्तां बयां कर रही हूँ, क्योंकि ये एक्सपीरियंस मैं खुद फेस कर रही हूँ। सो फ्रेंड्स, आई होप ये video आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा एंटरटेनिंग होगा और बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस video में इतना ही, मिलते हैं आप सबसे अगले video में। तब तक अपना ध्यान रखिए। बाय बाय, थैंक यू।